राधे राधे दोस्तों, कुक विद Upasana Mishra में आपका स्वागत है।
आज के इस वीडियो में हम इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने वाला बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी आटे ड्राई फ्रूट के लड्डू बनाएँगे। इन्हें बनाना आसान है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। लड्डू बनाने के लिए गैस पे कढ़ाई रखेंगे, चार चम्मच घी डालेंगे, गरम होने देंगे। घी गरम हो गया है, हमने यहाँ पे आधा कप गोंद लिया है। थोड़ा थोड़ा करते हुए गोंद डालेंगे, फ्राई करेंगे, फ्लेम को मीडियम रखेंगे। आप देख सकते हैं कितनी जल्दी फ्राई हो रहा है। गोंद फूल गया है, इसे एक प्लेट में निकालेंगे। बचे हुए गोंद भी फ्राई करेंगे। कढ़ाई में एक चम्मच घी डालेंगे, आधा कप बादाम डालेंगे। मीडियम फ्लेम पे 30 से 40 सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। बादाम फ्राई हो गए हैं, इन्हें प्लेट में निकालेंगे। इसी घी में आधा कप काजू डालेंगे, इन्हें भी 30 से 40 सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। काजू भी फ्राई हो गए हैं, प्लेट में निकालेंगे। आधा कप किशमिश डालेंगे, इसे भी 30 से 40 सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। किशमिश भी फ्राई हो गई है, आप देख सकते हैं। प्लेट में निकालेंगे। इसी बचे हुए घी में दो कप कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल डालेंगे, हल्का सा भूनेंगे। नारियल भी भुन गया है, आप देख सकते हैं इसका कलर हल्का चेंज हुआ है। प्लेट में निकालेंगे। कढ़ाई में एक चम्मच घी डालेंगे, दो कप मखाने डालेंगे। मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए भूनेंगे। पाँच मिनट हो गए हैं, मखाने भी भुन गए हैं, कंटेनर में निकालेंगे। एक चम्मच घी डालेंगे। घी में तीन चम्मच तरबूज के बीज डालेंगे, तीन चम्मच खसखस डालेंगे। मीडियम फ्लेम पे 30 सेकंड के लिए भूनेंगे। ये बहुत जल्दी भुन जाते हैं। तरबूज के बीज और खसखस भी भुन गए हैं, कंटेनर में निकालेंगे। कढ़ाई में तीन चम्मच घी डालेंगे। हमने टोटल एक कप घी लिया था, सारा घी इस्तेमाल हो गया है। तीन कप गेहूँ का आटा डालेंगे। आटा को लगातार चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे कलर चेंज होने तक भूनेंगे। आटा थोड़ा ड्राई लग रहा है, इसीलिए आधा कप घी और डालेंगे, भूनेंगे।
लगभग 10 मिनट हो गए हैं, आटा भुन गया है। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है। इसमें से बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। गैस को बंद करेंगे, इसे एक कंटेनर में निकालेंगे। मिक्सर जार लेंगे, फ्राई किए हुए काजू डालेंगे, दरदरा पीसेंगे, एक कंटेनर में डालेंगे। फ्राई किए हुए बादाम डालेंगे, इन्हें भी दरदरा पीस के सेम कंटेनर में डालेंगे। मखाने डालेंगे, इन्हें भी दरदरा पीसेंगे, कंटेनर में डालेंगे। भुना हुआ नारियल, इसे भी पीसेंगे। गोंद को कटोरी से क्रश करेंगे। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से क्रश हो रहे हैं। क्रश करने के बाद सेम कंटेनर में डालेंगे। इसमें फ्राई की हुई किशमिश डालेंगे, साथ ही तरबूज के बीज और खसखस भी डालेंगे। एक चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद भुना हुआ गेहूँ का आटा डालेंगे, मिक्स करेंगे। हमने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। बीच में जगह बनाएँगे और आगे का प्रोसेस करेंगे। गैस पे कढ़ाई रखेंगे, ढाई कप कट किया हुआ गुड़ डालेंगे, आधा कप पानी डालेंगे। मीडियम फ्लेम पे गुड़ को मेल्ट होने देंगे। गुड़ मेल्ट हो गया है, अब इसमें उबाल आने देंगे। आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ गई है। बस इसे इतना ही पकाना है। गैस को बंद करेंगे और इसे छानते हुए लड्डू के मिक्सचर में डालेंगे। अभी गुड़ गरम है, इसीलिए कलछी से मिक्स करेंगे। अब हाथों की मदद से मिक्स करेंगे। हमने गुड़ को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इस मिक्सचर को इस तरीके से दबा देंगे ताकि जो नीचे का मिक्सचर हो वो ठंडा ना हो। थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे और लड्डू बनाएँगे। लड्डू का साइज़ आप अपने अनुसार बड़ा छोटा रख सकते हैं। जब मिक्सचर गर्म रहेगा तभी लड्डू बनाएँगे, क्योंकि अगर ये ठंडा हो जाएगा तो लड्डू नहीं बनेंगे। अगर लड्डू बनाते बनाते आपका मिक्सचर ठंडा हो जाए और लड्डू ना बने तो आधा कप घी को गर्म करके इसमें डालें और फिर मिक्स करें, लड्डू बन जाएँगे। हमने एक लड्डू बना लिया है, सारे लड्डू बना के तैयार करेंगे।
तो लीजिए, सारे लड्डू बन गए हैं। मैं आपको एक लड्डू तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लड्डू बन के तैयार हुए हैं। रोज़ एक गिलास गर्म दूध के साथ एक लड्डू को खाएँ, आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी। लड्डुओं को पूरी तरीके से ठंडा हो जाने के बाद आप इन्हें एक कंटेनर में एक महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। राधे राधे।